सो गाइस टाइम आ चुका है पीएचपी के अंदर बेसिकली डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स के बारे में बात करने का, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सुपर ग्लोबल्स के बारे में हम लोग बात कर रहे थे और हम स्टेप बाय स्टेप हर एक सुपर ग्लोबल्स वेरिएबल को समझते जा रहे थे पीएचपी के अंदर। तो होपफुली आप लोगों ने वो पहले वाले वीडियो देखे होंगे, नहीं देखे जरूर चेकआउट करना, लिंक डिस्क्रिप्शन वाले पार्ट के अंदर प्रोवाइड किया गया है। ऊपर मैं आई टैग के अंदर भी उसका लिंक प्रोवाइड कर दूँगा, ठीक है। बेसिकली मैं आज आपको बताने वाला हूँ डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स, और ये फाइल्स क्या होती है, कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, कैसे हम लोग इसका कोड लिख सकते हैं, उसके बारे में हम लोग थोड़े से यहाँ पे डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मैं करूँगा कि आप इस वी एस कोड को यहाँ पे ओपन करूँगा और इसके अंदर आके मैं एक नई डायरेक्टरी क्रिएट करूँगा यहाँ पे आके, और इसका नाम मैं कुछ भी रख सकता हूँ, मैं सिंपली फाइल्स रख देता हूँ। और इसके अंदर आके मैं सिंपली एक नई फाइल क्रिएट करूँगा जिसका नाम होगा सिंपली इंडेक्स डॉट पी एच पी, और मैं एंटर मारूंगा तो आप लोग देखोगे सिंपली मैंने एंटर मारा और ये मेरे पास एक बेसिक फाइल बन के आ चुकी है। देखो सिंपली क्या होता है, हमारे सिस्टम के अंदर कोई भी आइटम है, उस आइटम को हमको सर्वर पे अपलोड करना है, तो हम लोग यूज़ करते हैं सिंपली डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स का। फाइल्स सुपर ग्लोबल वेरिएबल का हम लोग इसलिए यूज़ करते हैं कि कोई भी आइटम को हमको सर्वर पे अपलोड करना होता है तो डेफिनेटली हम लोग इस वाले सुपर ग्लोबल वेरिएबल का यूज़ करते हैं। और किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। जब भी हम लोग एक चैट एप्लीकेशन को रेडी कर रहे होंगे तो आ, कोई इमेज है, उस इमेज को हमको प्रोफाइल पिक्चर बनाना होगा यूज़र का, तो बेसिकली हमको क्या करना पड़ेगा, उसके ड्राइव के साथ डील करनी पड़ेगी। तो हम लोग वहाँ पे यूज़ करेंगे सिंपली डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स का सिंपली, ठीक है। तो मैं सबसे पहले करूँगा क्या, एक बेसिक एच टी एम एल का टेम्पलेट यहाँ पे लिख लेता हूँ और मैं इसी के साथ साथ एक काम करता हूँ, एक मैं फॉर्म ले लेता हूँ जिसमें मैं मेथड यूज़ कर रहा हूँ पोस्ट, और मैंने पोस्ट और गेट के अंदर डिफरेंस बता चुका है। और जब भी आप फाइल्स के साथ यूज़ करते हो मैं आपको बताता हूँ। देखो ये फॉर्म मैंने सिंपली फॉर्म बनाया, इसके अंदर एक इनपुट लूँगा, ये जो इनपुट होगा input type equal to text होगा। अब टाइप इक्वल टू टेक्स्ट का मतलब है कि हम लोग वहाँ पे कुछ लिख सकते हैं, ठीक है, बट मुझे इसका टाइप चेंज करना पड़ेगा, फाइल कन्वर्ट करना पड़ेगा फाइल, ठीक है। और इसका नेम मुझे डालना पड़ेगा इमेज, मैं उसके अंदर ओनली इमेज अपलोड करना चाहता हूँ एक बार के लिए। और इसी के साथ साथ मैं बी आर टैग लगाऊंगा, एक और बी आर टैग लगाऊंगा और इसके अंदर मैं सिंपली इनपुट लिखूँगा और टाइप लिखूँगा इसका सबमिट, इस तरीके से। ऑलराइट गाइज, और मैं सिंपली एक काम करूँगा, इस वाले कोड को रन करने के लिए पहले मुझे आ, ये जो xampp है उसके अंदर जो अपाचे मॉडल है वो उसको स्टार्ट करना पड़ेगा। और ये जब तक मेरा स्टार्ट होता है, ये आ, स्टार्ट हो चुका, मैं इसको क्लोज़ भी कर सकता हूँ, ऐसा नहीं कि डिलीट हो जाएगा या फिर स्टॉप हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बैकग्राउंड के अंदर ये प्रोसेस होती रहेगी। आप लोग करेंगे, आप लोग कॉपी पाथ करें एंड ब्राउज़ के अंदर आएँ, आप लोग यहाँ पे सिंपली इस लिंक को पेस्ट करें, एस टी डॉक्स जहाँ भी है उसको आप लोग रिमूव करें, यहाँ पे आप उसको रिप्लेस कर दें लोकल होस्ट से। आप लोग एंटर करें और आप लोग देखेंगे कि आपके सामने एक फॉर्म बन के आ रहा है चूज़ फाइल्स एंड सबमिट का। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे चूज़ फाइल्स पे तो आपकी जो ड्राइव्स है वो ओपन होंगी। इनफैक्ट मैं आ, बात करूँ सिंपली मेरे पिक्चर्स के अंदर चल के, तो इसमें पिक्चर्स हैं काफ़ी। इस पिक्चर्स को मैं सिंपली यहाँ पे ले सकता हूँ, कोई भी पिक्चर्स को, ठीक है। तो इतना काम तो हमारा हो चुका है। अब बात ये आती है कि इसका यूज़ कैसे किया जाए। तो गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ, देखो ये जो input type equal to file है ये सिंपली क्या रिटर्न करता है। अगर मैं इस तरीके से बात करूँ, सिंपली पी एच पी लिखूँ, ठीक है, और पी एच पी क्लोज ओपन करूँ और इसके अंदर मैं सिंपली ऐसा करूँ कि एको करो सिंपली आप लोग आ, क्या करो, एको आप डॉलर अंडर को फाइल्स को। अगर मैं इतना करूँ तो ये क्या है, क्या ये दिखाता है, इसके बारे में बात करते हैं। अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो आप लोग देखोगे एरे टू स्ट्रिंग कन्वर्जन, ऐसा आप लोग नहीं कर सकते। मतलब ये जो डॉलर अंडर को फाइल्स है सिंपली एक एरे के फॉर्मेट के अंदर हमको डेटा रिटर्न करता है और वो डेटा क्या होगा, किस तरीके से हम लोग इसमें काम में लेंगे, वो अभी हम लोग बात करते हैं। लेकिन गाइस जब भी आप लोग डॉलर अंडर को इसका मतलब अपने फॉर्म के अंदर आप लोग टाइप इक्वल टू फाइल लिखते हो ना, तो आप सिंपली एक फॉर्म के अंदर एट्रीब्यूट पास करें जिसका नाम होता है एन टाइप और एन टाइप बोल सकते हो। इसमें आप लोग लिखो मल्टी पार्ट फॉर्म डेटा, ठीक है, ये आप लोग लिखते हैं इस तरीके से जब भी आप लोग फाइल का यूज़ करते हैं इस तरीके से। और अब मैं आपको बताता हूँ, देखो मैं सबसे पहले एक काम करता हूँ, प्रिंट आर करता हूँ और इसके अंदर मैं डॉलर अंडर को फाइल्स करता हूँ। इसके अंदर मैं सिंपली पास करता हूँ जो भी मेरा इमेज है। अब ये इमेज कहाँ से आएगा, ये जो input type equal to name equal to मैंने सिंपली इमेज दे रखा है, ये वाला इमेज मुझे यहाँ पे कम्प्लीटली कॉपी करके पेस्ट करना पड़ेगा इसके अंदर। ऑलराइट, और ये मैंने यहाँ पे सिंपली पेस्ट किया। अब अगर मैं इसको सेव करूँगा, रिफ्रेश करूँगा इसको, और तो आप लोग देख सकते हो मुझे एक सिंपल सा वार्निंग मिल रहा है, अनडिफाइंड एरे की image in e xampp htdocs P H P tutorials super global and file. Simply आपकी लाइन नंबर टू के अंदर एक एरर है, कोई एरर नहीं है, ये सिंपली है कि सेट नहीं है, अनडिफाइंड है आपकी एरे की। ओके, अब जैसे मैं चूज फाइल पे क्लिक करूँगा और पिक्चर पे क्लिक करूँगा, एक सिंपल सी पिक्चर को मैं सेलेक्ट करता हूँ रैंडमली, मैं कोई भी पिक्चर को सेलेक्ट कर लेता हूँ। एक बार ये वाली पिक्चर को मैंने सेलेक्ट किया और आप लोग देख सकते हो जैसे मैं सबमिट वाले बटन पे क्लिक करूँगा, ये देखो मुझे एरे के अंदर एक एरे मिला और मैं आपको एक रीडेबल फॉर्मेट के अंदर चीज़ दिखाता हूँ। मैं सिंपली करूँगा क्या, मैं यहाँ पे एको लिखूँगा और इस एको के अंदर मैं क्या करूँगा, इस एको के अंदर मैं लिखूँगा प्री टैग। इस तरीके से आप लोग प्री टैग डाल सकते हो इस तरीके से, और मैं सिंपली सेमीकॉन से पास कर सकता हूँ। रिफ्रेश मैं इसको कर सकता हूँ, कंटिन्यू भी मैं क्लिक कर सकता हूँ। तो आप लोग देखोगे ना सिंपली आपको एक एरे मिल रहा है, इस एरे के अंदर आपने आपका जो इमेज का नाम था, ऑब्वियसली इमेज का नाम हमारा यही था जो हमने डाला था, ये इमेज का नाम था, ठीक है, और copy dot P N G वो बेसिकली नाम था।
और उसका टाइप क्या है, टाइप मतलब पीएनजी फॉर्मेट के अंदर है वो इमेज या फिर जेपीजी फॉर्मेट के अंदर है, वो चीज़ मुझे यहाँ पे देखने को मिलेगी सिंपली, ठीक है। उसका टेम्प्रेरी नेम, हमको पीएचपी एक टेम्प्रेरी नेम भी रिटर्न करता है, ये देख सकते हो यहाँ पे टेम्प्रेरी नेम रिटर्न हुआ। आप जितनी बार भी इसको रिफ्रेश करोगे ये बार बार नेम चेंज होता रहेगा। अब ये सिंपली नाम आ चुका है, ठीक है। एक बार मैं अगेन रिफ्रेश करता हूँ इसको तो मेरे पास ये नाम आ चुका है। बार बार मेरे पास ये टेम्प्रेरी नेम जनरेट होता रहेगा। एरर क्या थी, एरर जीरो थी जब हम इस इमेज को अपलोड कर रहे थे, कोई एरर नहीं थी। इसकी साइज़ बेसिकली केबी के अंदर होती है, तो मुझे यहाँ पे सिंपली साइज़ भी शो कर रहा है। तो इतनी चीज़ें मुझे रिटर्न करता है। अब इनमें से कोई भी चीज़ मुझे आ, लेनी हो तो मैं सिंपली इस तरीके से लिख सकता हूँ। मैं यहाँ पे सिंपली लिख सकता हूँ एक वेरिएबल बना के, मुझे मान लो कि नेम डालना हो, इमेज नेम, तो मैं यहाँ पे इमेज अंडरस्कोर नेम ले लेता हूँ इक्वल टू, और यहाँ पे मैं सिंपली इस नेम को मुझे गेट करना है। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स और इसके अंदर जो भी मेरी इमेजेस हैं, ठीक है, इस तरीके से, और इस नॉट इमेजेस ओनली इमेज, और इसके अंदर आके मैं सबसे पहले नेम पास करूँगा, ओके। एंड मैं एको करूँगा dollar underscore image name pass करूँगा और मैं प्रोग्राम को इसको सेव करूँगा और मैं रिफ्रेश करूँगा। तो आप लोग देखोगे मेरे पास ये नेम भी गेट हो चुका है। इसी के साथ साथ मैं एको और साइड साइड बाय साइड में डॉट एक काम करता हूँ, आपको बताता हूँ। देखो इस तरीके से मैं बी आर टैग का भी यूज़ कर लेता हूँ जो परफेक्टली दिखाई देगा। अब मैं मुझे मान लो कि मुझे टाइप, टेम्परेरी नेम, एरर और बेसिकली साइज़ और एरर की कोई नीड नहीं है, मैं ओनली टाइप और टेम्परेरी नेम निकालना है। तो मैं सिंपली क्या लिखूँगा, मैं यहाँ पे लिखूँगा सिंपली उसका टाइप, इमेज टाइप लिख सकता हूँ मैं, image underscore type equal to dollar underscore files, और इसके अंदर आके इमेज के अंदर आके आप लोग पास करें जो भी आपका टाइप है, तो वो टाइप आप लोग लिख दें, ठीक है, इस तरीके से। और इस तरीके से आप लोग सिंपली पास क्या करें, इमेज का टाइप पास करें। तो यहाँ पे आप लोग टाइप पास करें। इसी के साथ साथ आप लोग dollar image temp underscore name, basically image का टेम्प्रेरी नेम क्या होगा, अंडरस्कोर डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स आप लोग लिखें। सेम यही चीज़ रहेगी, इसमें कोई भी रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है। आप लोग T M P underscore name pass करें, सेमीकोलन आप लोग पुट करें, ठीक है। इसी के साथ साथ आप लोग करें क्या, टेम्प्रेरी नेम लिख दें इस तरीके से, टेम्प्रेरी नेम लिख दें, और ये जो टेम्प्रेरी नेम है ये आप लोग लिख दें, सेव करें और रिफ्रेश करें इस तरीके से, कंटिन्यू पे क्लिक करें तो ये देखो मुझे उसका टेम्प्रेरी नेम भी मिल चुका है जो अभी करंटली है, इसके अंदर इमेज का टाइप मिल चुका है और इस तरीके से मेरे पास डेटा दिखाई दे रहा है। अच्छा, अब जो भी इमेज मैंने सेलेक्ट की थी मेरे ड्राइव से, उसको मुझे एक अलग सर्वर पे, बेसिकली सर्वर पे मुझे अपलोड करना है। मान लो वो एक अलग फोल्डर के अंदर दिखाई देगी, ठीक है। तो मैं सबसे पहले एक काम करता हूँ, इस फाइल्स के अंदर आके एक नया फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ जिसका नाम मैं रख देता हूँ सिंपल सा इमेजेस करके, ठीक है। और इस इमेजेस के अंदर जितने मेरे इमेजेस आएंगे वो दिखाई देंगे मुझे। तो वो वाली फंक्शनलिटी मैं किस तरीके से कर सकता हूँ उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। उसके लिए गाइस हम लोग सिंपली यूज़ करते हैं एक और function जो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं मूव अपलोडेड फाइल। और मूव अपलोडेड फाइल के अंदर बेसिकली आप लोग क्या पास करोगे, सबसे पहले आप लोग पास करोगे जो आपका टेम्परेरी नेम है। तो मैं यहाँ पे simply dollar underscore temporary name मैंने गेट कर रखा है, इसको मैं यहाँ पे सिंपली पास कर दिया। और इसके अंदर मैं करूँगा क्या, इसके अंदर मैं सिंपली ऐसा भी कर सकता हूँ कि ये जो टेम्परेरी नेम है, आप लोग सेकंड आर्गूमेंट इसमें डालोगे डेस्टिनेशन। डेस्टिनेशन क्या है, इमेजेस के अंदर जाओ, बेसिकली जो इमेजेस इसके अंदर जाओ और इसके अंदर आके आप लोग करोगे क्या, आप लोग ऐड कर दे डॉलर अंडरस्कोर इमेज का नाम इस तरीके से, ठीक है। और प्रोग्राम को आप लोग सिंपली सेव कर दें और अभी के लिए आप लोग इतना ही करते हैं, ठीक है। सेव करें और आप लोग एक देखो, अभी मेरे पास इस इमेज के अंदर कोई चीज़ नहीं है, बट मैं सिंपली इसको जैसे रिफ्रेश करता हूँ, कंटिन्यू पे मैं सिंपली क्लिक करता हूँ और इस पे मैं सिंपली चलता हूँ, तो ये देखो इसके अंदर एक इमेज आ चुकी है। और वो बेसिकली मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। देखो आप लोग को मैं सिंपली लेके चलता हूँ यहाँ पे थर्ड के अंदर, xampp के अंदर, और फिर मैं लेके चलता हूँ आपको सिंपली एच टी डॉक्स के अंदर, और आपको लेके चलता हूँ सिंपली पी एच पी ट्यूटोरियल्स के अंदर। इसके अंदर आके आप लोग देखोगे ना, तो आप लोग देखोगे सिंपली सुपर ग्लोबल वेरिएबल के अंदर फाइल्स है और इसके अंदर इमेज नाम से एक फोल्डर, इसके अंदर एक इमेज रखी गई है ट्विटर वाले, ठीक है। ऑलराइट, अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। देखो सिंपली मैं अगेन एक काम करता हूँ, इस पर मैं क्लिक करता हूँ इस तरीके से, ठीक है। अगेन मैं सिंपली चूज़ फाइल्स पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं सिंपली ये वाली इमेज सेलेक्ट करता हूँ। मैंने सेलेक्ट की, अब जैसे मैं सबमिट वाले बटन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप लोग देखिएगा। सो ऑलराइट, तो ये देखो यहाँ पे आप लोग आपके सामने ये इमेज यहाँ पे प्रॉपरली आ चुकी है। इस वाले फोल्डर के अंदर ये इमेज प्रॉपरली सेट हो चुकी है। तो इस तरीके से हम हमारी इमेज को यहाँ पे अपलोड वगैरह कर सकते हैं। आप लोग कंडीशन वगैरह लगा सकते हो कि आपकी जो इमेज है वो इतनी के बी से या इतनी एम बी से या फिर इतनी जी बी से ऊपर ना अपलोड हो सके। आप लोग क्लाइंट को बता सकते हैं ये चीज़ कि आप लोग इतना नहीं कर सकते और इतना आप लोग कर सकते हो मैक्सिमम। ये चीज़ आप लोग पे है, हम लोग इसका भी आप लोग प्रोजेक्ट बनाएंगे ना हम लोग, तब हम लोग इस चीज़ को भी इजीली टैकल करेंगे किस तरीके से हम लोग इस चीज़ कर सकते हैं। बस अभी के लिए आप लोग सिंपली इस कोड पे प्रैक्टिस करो। ये जो कोड मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो कोड है ये आपको प्रॉपरली वी एस कोड के अंदर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। सो गाइज आप लोग इस पर करें, प्रैक्टिस करें और इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी हो तो मुझे आप लोग कमेंट करें। तो बस गाइज आज भी इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लेते हैं so much, take care, bye bye.